दोस्तो जब से बैप सरीज का ट्रेंड चला है लोग मोवीज को भूलते जा रहे हैं इन बैप सरीज में हमें ओ सब देखने को मिलता है जो मोवीज में नहीं होता इन बैप सरीज में गाली गलोच और 18 पलस सीन तो दिल खोल कर परूसा जाता है आज हम आपको ऐसी इंडियन बैप सरीज के बारे में बताएंगे जीने अगर आप हिंदी बैप सरीज का हैं तो कुछ गलत नहीं होगा नारा चवाब देना होगा गाजिपूर कैसनबा आपने परसाद लिया केवल रसाद से काम नहीं चले नमबर वन टांडो बैप सरीज बेस्ट है क्राइम एंड थील एक्टिविटी के ऊपर स्रीज की स्टोडी की अगर हम बात करें तो स्रीज की स्टोडी सुरू होती है एक ऐसे परिवार से जो की सत्ता में बहुत सालों से हैं और वो सत्ता में किसी भी तरह से रहना चाहते हैं लेकिन सत्ता में रहने के लिए ओ कौन-कौन से क्राइम करते है यही दिखाने की कोशिस की जाएगी इस कम्प्रेट वैप सरीज में स्ट्रीज को चाहे तो आप देख सकते हैं एमेज़ान प्राइम वीडियो पर और इसे आई एमडीबी रेटिंग देती है टेन में से 4.7 की हम सबके अंदर एक गुस्सा है और मेरा तो नाम ही शिवा है इसलिए बहुत सारा है अब इस राज नीती में चना क्या नीती लाने पड़ेगी if you can't be the king, be the king maker मतलब राजजा ना बन जखो तो कम से कम राजजा के गुर्टे पकड़ेगी बैब स्रीज बेश्ट है क्राइम थिलर एंड मिस्टरी एक्टि के ऊपर कहाने की सुरुवत होती है नेशनल टेनिस प्लेयर की आचानक से हत्या करती जाती है और इस हत्या के पीछे असल में किसका हाथ रहता है इवेन लास्ट गुर्णेगार पकड़ा जाता है या फिर नहीं पकड़ा जाता है यही दिखाने की कोशिस की जाएगी इस कम्प्लिट बैब स्रीज में स्रीज को चाहे तो आप देख सकते हैं जी फाइप पर जो कि लंदन के गौवर्मेंट को किसी भी तरह से गिराना चाहते हैं और अपना सत्ता बनाना चाहते हैं और असल में एर रेगुनलसरी कौन है और लाजट ठाक इन सभी का क्या अंजाम होता है यही सारी चीजे दिखाने की कोसिस की जाएगे इस कांप्लेट स्रीज में स्रीज को चाहे तो आप देख सकते हैं बूट पर और इसे IMDB रेटिंग देती है 10 में से 7.5 की आप देती है